किम जोंग उन बोले उत्तर कोरिया के सामने जिन्दगी और मौत का बड़ा संकट उत्तर कोरिया के सुप्रीम लीडर किम जोंग उन ने कहा कि इस साल देश की बिगड़ती अर्थ व्यवस्ता को सुधारने के काम पर ध्यान क्रेंदित किया जाएंगा शुकुरवार को किम जोंग उन ने कहा कि देश के सामने जिन्दगी और मौत का बया संकट खड़ा है इसलिए नए साल में अर्थ व्यवस्ता में सुधार राष्टिर प्रथमिक्ता रहेगी किम जोंग उन वर्कर्स पार्टी ओफ कोरिया की आठवी क्रेंदिय कमिटी के बैटक की एक एहन बैटक को संबोधित कर रहे थे बीदे सकता सोमवार को शुरू हुई ये बैटक शुकरवार को खतम हुई थी ये बैटक ऐसे वक्त हुई जब उत्तर कोरिया में उनके शासन के दर्थाल पूरे हो गए कोरोना वाइरस को फैलने से रोखने के लिए उत्तर कोरिया ने खुच पर पावंद्या लगा ली थी जिसके बाद वहां से खाने के सामान की कमी की ख़बर आने लगी थी जनुरी 2020 में उत्तर कोरिया ने चीन के साथ तटी अपनी सीना बंग कर दी थी किन जॉंग उनने अपने भाषन में तीदे कॉर्फन ना तो अमेरिका का नाम लिया और ना ही डक्षिंग कोरिया का कोई दिक्री किया उन्होंने कहा कि उनका मुख्य काम देश का विकात करना और लोगों के जिन्ड़ग्यों को बहतर बनाना है उत्तों कोरिया की सरकारी नियूज एजन्टी कोरियम सेंटर नियूज एजन्टी नियूज के अनुजार इन जॉंग उनने माना थी साल 2021 में उनके सामने जहाद मुश्किन तरफ्षिती करी थी उन्हों ने अपने लिए देश के भोजंग संकट खाने की कमी और लोगों के रहने के लिए उच्छी धरों की दरूरत जैसी जरूरी काम का उद्देश भी तैय किया के सी एन एक या नुज साल उन्होंने कहा कि आने वाले साल में कोरोना महामारी से निपचना उनके एहम उद्देशों में से हैं उन्होंने कहा देश के काम में महामारी से बचने के लिए इमर्जिंसी जैसे कजमों का रोच्छ प्रत्य मिक्सा दी जाएगी